नमस्कार। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने देखा था कि एसएससी या जेई जो भी वहाँ पे सुपरवाइज़र पोस्टेड होते हैं पीएसआई में, वो लोग का वर्क क्या होता है, क्या ड्यूटीज़ उन्हें करना पड़ता है। उसके बाद हमने ट्रांसफार्मर देखा था कि ट्रैक्शन ट्रांसफार्मर हमारा किस तरह से होता है, और फिर ट्रैक्शन ट्रांसफार्मर का कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देखे थे। और इसके बाद हम लोग देख रहे थे कि कुछ इसके पार्ट्स हैं और हम लोग उस पार्ट्स के नाम को देखे थे। अब इससे आगे हम लोग एक एक पार्ट को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो पार्ट है वो है बुकॉज रिले। मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये जो बुकॉज रिले है ये आपको कंजर्वेटर और ट्रांसफार्मर का मेन टैंक को जो जोड़ने वाला पाइप होता है ये दोनों के बीच में मिल जाएगा। ये देखिए यहाँ फिगर में बुकॉज रिले को दिखाया गया है। इस तरह से आपका बुकॉज रिले होता है। अब बुकॉज रिले क्या है? बुकॉज रिले को काफ़ी टाइम गैस एक्चुएटेड रिले कहा जाता है। हालांकि ये सिर्फ गैस से एक्चुएट नहीं होता है, ये गैस से भी एक्चुएट हो सकता है, ये ऑयल से भी एक्चुएट हो सकता है, लेकिन ये जनरली जो इसका मेन काउज है एक्चुएट होने का वो गैस है, इसलिए हम लोग इसको गैस एक्चुएटेड रिले भी कहते हैं। तो देखते हैं यहाँ क्या लिखा है। It is a safety device sensing the accumulation of gas in large oil filled transformer which will alarm on slow accumulation of gas or shut down the transformer if gas is produced rapidly in transformer oil. The contact are not operated by an electric current but by pressure of accumulated gas or oil flow. तो बोल रहा है एक सेफ्टी डिवाइस है जो कि सेंस करता है एक्यूमुलेशन ऑफ गैस का, जो हम लोग का ऑयल फील्ड ट्रांसफार्मर में उसमें एक्यूमुलेशन ऑफ गैस जो है उसको सेंस करता है। और जब ये गैस जो है ये फ्लो करता है आपका कंजर्वेटर में, या फिर यहाँ देखिए आपको बताया गया है ऑयल का एक्यूमुलेशन जो है वो फ्लो करता है कंजर्वेटर में वेरी रैपिडली, ठीक है। तो ऐसा केस में ये या तो आपको अलार्म देगा बुकॉज रिले, या तो फिर ये ट्रांसफार्मर को ही शट डाउन करवा देगा। और ये कैसे ऑपरेट होता है? By electric current? No, not by electric current, it is operated by pressure of accumulated gas और ऑयल फ्लो। अब देखते हैं कंस्ट्रक्शन कैसा होता है बुकॉज रिले का। तो ये देखिए बुकॉज रिले का कंस्ट्रक्शन के बारे में दिया गया। यहाँ आप देख सकते हैं ये आपका मेन टैंक है ट्रांसफार्मर का, ये आपका मैकेनिकल सपोर्ट दिया है ताकि कंजर्वेटर यहाँ रह सके। ये जो पार्ट देख पा रहे हैं ये आपका सिर्फ मैकेनिकल सपोर्ट है।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका एक वाल्व है जो कि कंजर्वेटर और टैंक, जो ट्रांसफार्मर टैंक है, ये दोनों को जोड़ता है। और ये आपका है बुकॉज रिले, ये आपका बुकॉज रिले का लोकेशन हो गया। अब इसका ऑपरेशन प्रिंसिपल के बारे में हम लोग को जानना है कि बुकॉज रिले का ऑपरेशन प्रिंसिपल कैसे होता है। तो उससे पहले यहाँ पे जो हम लोग को कंस्ट्रक्शन के बारे में दिया गया उसे देख लेते हैं। यहाँ बोल रहा है Buchholz relay in transformer is an oil container based housed the connecting pipe from main tank to conservator tank. It has mainly two elements. The upper element consists of float. The float is attached to hinge in such a way that it can move up and down depending upon the oil level in the Buchholz relay container. One mercury switch is fixed on float. The alignment of mercury switch hence depend on the position of float. देखिए बुकॉज रिले जैसा हमने यहाँ पे देखा कि मेन टैंक और कंजर्वेटर के बीच में है, इसमें बोल रहा है कि दो पार्ट होता है मेनली इसका, एक अपर पार्ट होता है, एक लोअर पार्ट होता है। तो जो आपका अपर पार्ट है वो उसमें एक फ्लोट होता है। फ्लोट किसे कहते हैं? फ्लोट आपका कुछ इस तरह से यहाँ एक मान लीजिए ऐसा चीज़ है जो फ्लोट करता है, प्लास्टिक का कुछ है, बलून टाइप का कुछ है, उसमें एक हिंज लगा हुआ है, यहाँ पे जोड़ा हुआ है। तो ये आपका हो गया फ्लोट। और ये फ्लोट के साथ एक मरकरी स्विच कनेक्टेड है। अभी हम लोग आगे फिगर में देखेंगे कि कैसे उसका कनेक्शन रहता है और इस पर इसका ऑपरेशन होता है, उसका अलाइनमेंट उसी के अकॉर्डिंग है मरकरी स्विच का क्लोज होने का। और जो लोअर एलिमेंट है उसके बता, बारे में बताता है कि the lower element consist of baffle plate, नीचे में बैफल प्लेट होता है और एक मरकरी स्विच भी होता है उसके साथ भी। मतलब यहाँ दो मरकरी स्विच मिल गया, ऊपर में फ्लोट है, नीचे में बैफल प्लेट है। This plate is fitted on a hinge just in front of inlet of Buchholz relay in transformer in such a way that when oil enter in the relay from that inlet in high pressure, the alignment of baffle plate along with mercury switch attached to it will change. तो इस चीज़ को हम लोग जब फिगर में देखेंगे तो हम लोग को बहुत ही बेहतर रूप से समझ में आएगा। तब तक हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्या बता रहा है। और in addition to this main element of Buchholz relay has gas release pocket on top. ऊपर में गैस रिलीज करने का भी एक पॉकेट दिया हुआ है, वहाँ से आप गैस को रिलीज़ कर सकते हैं बाहर यदि उसमें गैस भर गया है तो, क्योंकि इसमें तो ऑयल भरना है, गैस भर जाएगा तो गैस को बाहर निकालना होगा, वरना ये गैस की वजह से आपका जो मरकरी स्विच है ये ऑपरेटेड रह जाएगा। तो इसको रीसेट करने के लिए हम लोग गैस को बाहर निकालते हैं। The electrical leads from both mercury switch are taken out through moulded terminal block. तो हम लोगों ने यहाँ देखा कि दो मरकरी स्विच है। अब इससे हम लोग को कोई इलेक्ट्रिकल कनेक्शन बाहर लेके आना, और ये जो लेके आते हैं ये मोल्डेड टर्मिनल ब्लॉक से लेके आते हैं, इस चीज़ के बारे में बता रहा है। अब प्रिंसिपल बताया जा रहा है कि बुकॉज रिले का प्रिंसिपल क्या है।
The Buchholz relay working principle of is very simple. Buchholz relay function is based on very simple mechanical phenomena. It is mechanically actuated. तो ये एक मैकेनिकली एक्चुएटेड फेनोमेना पे काम करता है, ना कि इलेक्ट्रिकली एक्चुएटेड फेनोमेना पे। Whenever there will be a minor internal fault in the transformer such as installation fault between turn, breakdown of core of transformer, core heating, the transformer insulating oil will be decomposed in different hydrocarbon CO2 and CO. The gases produced due to decomposition of transformer insulating oil will accumulate in the upper part of Buchholz container, which cause fall of oil level in it. Fall of oil level means lowering the position of float and thereby tilting the mercury switch. The contact of this mercury switch are closed and an alarm circuit energized. Sometimes due to oil leakage in the main tank, air bubble may be accumulated in the upper part of Buchholz container, which may also cause fall of oil level in it and alarm circuit will be energized. Uh, by collecting the accumulated gas from the gas release pocket on the top of relay and by analyzing them, one can predict the type of fault in the transformer. A more severe type of fault such as short circuit between the phases or to earth and, uh, fault in the tap changing equipment are accompanied by surge of oil which strike the baffle plate and causes the mercury switch of the lower element to close. यहाँ पे बोल रहा है more severe type of fault, जैसे कि आपका शॉर्ट सर्किट है या फेस टू फेस कनेक्ट हो गया या फिर फेस टू अर्थ कनेक्ट हो गया, ऐसा कोई फॉल्ट हुआ, या फिर टैप चेंजिंग के इक्विपमेंट में कोई फॉल्ट आ गया जो कि बड़ा फॉल्ट है, तो ऐसा केस में क्या होगा कि, अ, गैस तो बनेगा ही, लेकिन साथ में ऑयल भी बहुत ज़्यादा निकलेगा क्योंकि वो ऑयल हीट हो जाएगा। तो ऐसा केस में आपका बैफल प्लेट, अ, जो है उसको वो, अ, पोजीशन को चेंज करेगा, उस वजह से मरकरी स्विच जो उसके साथ अलाइंड है उसका भी पोजीशन चेंज होगा और लोअर एलिमेंट जब ऑपरेट करता है मरकरी स्विच को तो उससे ट्रांसफार्मर को ट्रिप करवाने के लिए हम लोग कनेक्शन दे के रखते हैं, तो ट्रांसफार्मर बंद हो जाएगा। आगे बोल रहा था switch energized the trip circuit of the circuit breaker associated with the transformer and immediately isolate the faulty transformer from the rest of the electrical power system by inter-tripping the circuit breaker associated with LV and HV side of transformer. This is how Buchholz relay function. तो आपको सारा फंक्शन बता दिया, लेकिन जब तक आप फिगर को नहीं देखेंगे इसका तब तक आपको, मुझे नहीं लगता है कि बहुत कुछ यहाँ पे समझ आने वाला है।
तो हम लोग फिगर को देखेंगे, उससे पहले यहाँ पे कुछ प्रिकॉशन दिया हुआ है, प्रिकॉशन भी देख लेते हैं हम लोग। The Buchholz relay operation may be actuated without any fault in the transformer. For instance, when oil is added to a transformer, air may get together with oil accumulated under the relay cover and thus cause a false Buchholz relay operation. That is why mechanical lock is provided in that relay so that one can lock the movement of mercury switch when oil is topping up in the transformer. This mechanical locking also helps to prevent the unnecessary movement of breakable glass bulb of mercury switch during transportation of Buchholz relay. The lower float may be also falsely operated if the oil velocity in the connection pipe through not due to internal fault is sufficient to trip over the fault. This can occur in the event of external short circuit when overcurrent flowing through the winding cause overheated the copper and the oil and cause the oil to expand. तो इन सारी चीज़ों को समझने से पहले मैं आपको इसका फिगर को अंडरस्टैंड करवाना चाहूँगा। तो ये देखिए, ये आपका एक कंजर्वेटर का इंटरनल मैकेनिज्म का फिगर है। तो इसमें देखिए, ये आपका इनलेट है, ट्रांसफार्मर इधर आपका लगा हुआ है मेन टैंक, और इधर आपका ट्रांसफार्मर का कंजर्वेटर है, और ये बीच में आपका इतना बड़ा बुकॉज रिले रखा हुआ है। अब इसमें समझिए कि आपका नॉर्मली क्या होता है, ऑयल कंजर्वेटर क्यों लगाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि हमारे ट्रांसफार्मर में कंजर्वेटर क्यों है, वाई वी नीड कंजर्वेटर। तो हम लोग को पता है कि जो ऑयल है वो कंटिन्यूअस एक टेम्परेचर पे तो रहेगा नहीं, क्योंकि ऑयल को हमने वहाँ दिया हुआ है ताकि ट्रांसफार्मर मेरा कूल रहे। अब ट्रांसफार्मर जो है हमेशा एक लोड पे तो ऑपरेट नहीं करता है, जब वो कम लोड पे ऑपरेट कर रहा होगा तो कॉपर या फिर जो उसका आयरन कोर है उसमें कम हीटिंग होगा, उसका कम हीटिंग होगा तो ऑयल भी कम हीट होगा, और यदि ऑयल कम हीट हो रहा है तो वो अपना वॉल्यूम को घटा लेगा। लेकिन जैसे ही लोड बढ़ेगा, लोड बढ़ने के साथ हमारा ट्रांसफार्मर का कोर और जो कॉपर लॉस है वो बढ़ेगा, और वो कैसे बाहर आता है, हीट के फॉर्म में, और वो हीट के फॉर्म में जब बाहर आएगा तो वो ऑयल को हीट करेगा, और ऑयल हीट करेगा तो कोई भी चीज़ जब हीट होता है तो अपना वॉल्यूम को एक्सपांड करता है, तो वो अपना वॉल्यूम को एक्सपांड करेगा, और जब अपना वॉल्यूम को एक्सपांड करेगा तो ऑयल जाएगा कहाँ, तो इस चीज़ के लिए हम लोगों ने कंजर्वेटर को लगाया ताकि वो वहाँ से कंजर्वेटर में चला जाए और कंजर्वेटर में उस टाइम स्टोर हो जाए। और जैसे ही फिर लोड कम होगा, ऑयल कूल होगा, वॉल्यूम घटेगा, तो फिर जैसे ही रिक्वायर होगा वहाँ से कंजर्वेटर से फिर ऑयल वापस मेरा ट्रांसफार्मर में आ जाएगा। तो इसके बीच में हम लोगों ने ये मैकेनिज्म बुकॉल्स रिले का लगा के रखा है। अब क्या होगा, यदि हम लोगों का शॉर्ट सर्किट होता है, कोई इंटरनल फॉल्ट हो जाता है ट्रांसफार्मर में, शॉर्ट सर्किट हो गया, आपका इंटर टर्न कोई फॉल्ट आ गया, कोर में कोई फॉल्ट आ गया, तो ऐसे केस में क्या होता है, आपका जो ऑयल है उसमें डिफरेंट टाइप के गैसेस बनते हैं। वो मेनली आपका कार्बन गैस होता है, कोई भी कार्बन का कंपाउंड बना के गैस बना लेता है, जैसे सीओ हो सकता है, सी ओ टू हो सकता है। तो वो सारे गैस जब फॉर्म होंगे कुछ इंटरनल फॉल्ट होने से, तो वो गैस मेन टैंक से यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे स्टोर होने लगेंगे। अभी देखिए, अभी एक फ्लोट जो आपको बताया गया था कि ऊपर में एक फ्लोट होगा, ये फ्लोट आपको दिख रहा है, और उसके साथ मैंने बोला था कि एक मरकरी स्विच है जो कि अलाइंड होगा और ये गया हुआ है अलार्म सर्किट के पास, ये आपको इधर अलार्म सर्किट पे गया हुआ। नीचे में बोला गया था कि नीचे में एक और बैफल प्लेट है, ये है आपका बैफल प्लेट, ये एक हिंज से कनेक्टेड है। ये बोला गया था आपको कि ट्रांसफार्मर इनलेट के सामने ही होगा, ये ट्रांसफार्मर इनलेट और इसके सामने ये आपका बैफल प्लेट, और इस पे भी एक मरकरी स्विच अलाइंड है। और ये मरकरी स्विच जो है ये भी आपका जाता है ट्रिप करने के लिए और अलार्म को सर्किट देने के लिए, ट्रिप भी करेगा और ये अलार्म भी हो जाएगा। ठीक है, तो जैसे ही गैस इसमें आएगा, कार्बन कंपाउंड क्यों आ रहा था, क्योंकि कोई फॉल्ट हुआ है, इंटरनल फॉल्ट हुआ है, तो उसके वजह से गैस यहाँ पे एक्यूमुलेट होने के लिए स्टार्ट होगा। अब गैस यहाँ पे यदि एक्यूमुलेट होता है तो क्या करेगा, ये ऑयल का जो लेवल अभी इतना दिख रहा है आपको, ये ऑयल लेवल धीरे धीरे कम हो जाएगा। और ऑयल लेवल यदि कम होता है तो ये फ्लॉट जो है ये भी नीचे आएगा ऑयल के साथ। ऑयल लेवल क्यों कम हो रहा है, क्योंकि ऑयल गैस में बदल गया इसे नहीं, ऑयल गैस में बदल गया इसलिए नहीं, क्योंकि गैस जो है वो हल्का होता है और गैस जो है ऊपर में जाके एक्यूमुलेट होगा और गैस के प्रेशर के वजह से ऑयल वहाँ पे नीचे आएगा, क्योंकि ऊपर गैस रहेगा नीचे ऑयल रहेगा। फ्लोट जैसे ही नीचे आता है तो आपका ये जो मरकरी स्विच है, ये मरकरी स्विच आपका क्लोज हो जाएगा और ये मरकरी स्विच क्लोज होने से आपको अलार्म मिल जाएगा। अलार्म मिल जाएगा तो आपको जाके देखना है कि क्यों अलार्म बजा। तो यहाँ पे ये जो आपका एक गैस पॉकेट है, ठीक है, अब इसको हम लोग यहाँ पे खोलेंगे, इसको खोलेंगे, यहाँ से गैस निकालेंगे और उस गैस को एनालाइज करके हम लोग पता लगा सकते हैं कि ट्रांसफार्मर के अंदर कौन सा फॉल्ट हुआ है। वो हम लोग का जो गैस होता है ना, मैंने बोला कार्बन का कोई कंपाउंड होता है, तो कौन सा कंपाउंड ज़्यादा है कम है, उसको देख के हम लोग एनालाइज करते हैं कि कौन सा फॉल्ट होने का पॉसिबिलिटीज़ है और फिर उसके अकॉर्डिंग हम लोग उसका मेंटेनेंस करते हैं और उसको फिर रीऑपरेट करवाते हैं। ये तो हो गया कि ऊपर का जो फ्लॉट है वो कैसे ऑपरेट करता है। अब आता है नीचे का फ्लॉट कैसे ऑपरेट करता है। देखिए, कभी यदि आपका शॉर्ट सर्किट हो जाता है, आइदर वो फेज़ टू फेज़ हो जाए या फिर आपका अर्थ फॉल्ट हो जाए, मतलब डायरेक्ट फेज टू अर्थ हो गया, या फिर आपका मान लीजिए कोई एक्सटर्नल फॉल्ट हो गया, बाहर में शॉर्ट सर्किट हो गया, अंदर में शॉर्ट सर्किट नहीं हुआ है, तो ऐसे केस में क्या होगा, एकाएक से बहुत ज़्यादा ट्रांसफार्मर के लोड बढ़ जाएगा, लोड बढ़ेगा तो हीटिंग बढ़ जाएगा, हीटिंग बढ़ेगा तो फिर ऑयल हीट करने लग जाएगा, ऑयल बहुत ही ज़्यादा एकाएक से हीट होगा तो एक्सपांड भी करेगा उतना ज़्यादा, और उतना ज़्यादा एक्सपांड करेगा तो सारा ऑयल को तो जाना कंजर्वेटर है, तो बहुत ही तेज़ी से ऑयल आएगा, और जब बहुत तेज़ी से ऑयल आएगा तो ये जो आपने बेफल प्लेट लगा के रखा है, ये बेफल प्लेट को हीट करते हुए जाना चाहेगा। ये बेफल प्लेट को जो इसका एक्चुअल है, जो ये पोजीशन है, इस पोजीशन से इसको मूव करवाएगा, ये इधर मूव कर दिया जब बेफल प्लेट, तो ये जो मरकरी स्विच यहाँ पे लगा हुआ है उसका अलाइनमेंट ख़राब हो जाएगा, उसका अलाइनमेंट चेंज होगा, उसका अलाइनमेंट जैसे ही चेंज होता है तो ये आपका सर्किट को ट्रिप भी कर देगा। कौन सा सर्किट को ट्रिप करेगा? जो ट्रांसफार्मर का इनपुट और आउटपुट है, दोनों सर्किट को, H V side L V side दोनों को ट्रिप कर देगा और साथ में आपको अलार्म भी देगा। और उस टाइम यदि गैस एक्यूमुलेट होता है तो ये भी भर जाएगा और गैस एक्यूमुलेट करवा के आपको इसका भी अलार्म मिल जाएगा, और उसके अकॉर्डिंग फिर से आप यहाँ पे आके करेक्टिव डिसीजन लेंगे कि आपको कैसे इसको करेक्ट करना है। तो ये मैंने इसका क्या कंस्ट्रक्शन है और क्या ऑपरेशन है इसके बारे में आपको बताया। अब देखिए ये सारे फिगर में भी आपको यही चीज़ बताया गया है कि कैसे यहाँ पे ऑयल जा रहा है और ये गैस का बबल्स आ रहे हैं, गैस का बबल्स धीरे धीरे जाके यहाँ पे स्टोर हो जाएंगे। ये आपको दिखाया गया है कि कैसे हिंज के साथ मरकरी स्विच कनेक्टेड होता है। आ, तो ये सब उतने ज़रूरी नहीं है, आपको जो मेन फंक्शन समझना था वो आपने समझ लिया होगा I think. और ये देखिए गैस यहाँ से गया और गैस यहाँ पे स्टोर हो गया और यहाँ पे ऑयल लेवल को नीचे ले आया। आप देख पा रहे हैं सर। अब देखिए यहाँ पे और क्या होता है, आपका जो ऊपर का फ्लोट है वो क्या हो सकता है, ये जो आप ऊपर का फ्लोट देख रहे हैं ये आपका और भी टाइम पे ऑपरेट कर सकता है। कब ऑपरेट कर सकता है? जब आप ऑयल को डाल रहे हैं, बाहर से आपने ऑयल डालना है आपको ट्रांसफार्मर में, तो आप ऑयल कहाँ से डालते हैं? मेन टैंक से नहीं, ऑयल हमेशा कंजर्वेटर से डालते हैं। हाईएस्ट पोजीशन जो ऑयल का वहाँ से डालेंगे, क्योंकि हम लोग ट्रांसफार्मर का कोई भी पोजीशन खोलेंगे तो वहाँ से ऑयल निकलने लग जाएगा। यदि ट्रांसफार्मर हेल्दी है, उसमें ऑयल है तो उससे ऑयल निकलने लग जाएगा। तो सबसे हाईएस्ट पोजीशन जो है उससे हम लोग डालते हैं। तो हाईएस्ट पोजीशन आपका कंजर्वेटर के पास है, वहाँ से ऑयल जब डाल रहे हैं तो ऑयल के साथ एयर भी आएगा और वो एयर आके हो सकता है कि आपका यहाँ एक्यूमुलेट कर जाए और ये एक्यूमुलेशन की वजह से जो फ्लोट है वो आपका फिर नीचे आएगा ऑयल लेवल नीचे आने के साथ, और फिर अलार्म आपका हो सकता है कि बजा दे। तो इसके लिए एक लॉक होना ज़रूरी है कि वैसे केस में ये ऑपरेट नहीं करे। तो वैसे केस में हम लोग इसको लॉक कर देते हैं, ये जो मरकरी स्विच है इसको, ताकि ये गैस भरने से भी अलार्म नहीं दे। और ऑयल टॉपअप करने के बाद यहाँ से सबसे पहले गैस पॉकेट खोल के सारा गैस को निकालते हैं और इसके बाद फिर हम लोग ट्रांसफार्मर को चालू करते हैं। ये हो गया एक कंडीशन। दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है, जब हम लोग ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं और ट्रांसफार्मर को एक जगह से दूसरे जगह लेके जा रहे हैं और यदि हम लोगों ने मरकरी स्विच को लॉक नहीं किया है, मरकरी स्विच को लॉक नहीं किया है तो मरकरी स्विच बार बार ऊपर नीचे ऊपर नीचे होगा, तो हो सकता है कि ये टूट भी जाए। तो इसलिए हम लोगों ने ऐसा भी अरेंजमेंट करके रखा है कि उस टाइम भी ये दोनों लॉक रहे। जब हम लोग ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं तो लॉक करके रखते हैं, जब ट्रांसफार्मर को अपना ऑपरेशन में लाते हैं तब हम लोग इसका लॉक को खोल देते हैं और ये एज अ रिले काम करने लग जाता है। तो ये चीज़ को आपको यहाँ बताया हुआ है। अब देखिए, ये तो हमने अभी तक देखा जो वो आपका था कि कैसे बुकॉज रिले काम करता है। मैंने आपको ट्रांसफार्मर बताया, ट्रांसफार्मर कंजर्वेटर क्यों है, कंजर्वेटर के बीच में बुकॉज रिले है, बुकॉज रिले कब ऑपरेट होता है। तो मेनली जो बुकॉज रिले है वो आपका हीटिंग फेनोमेना पे काम करता है। हीटिंग फेनोमेना में सबसे पहले आपका गैस पे काम करता है, गैस आपका अलार्म देता है, और यदि ऑयल एक्सपेंड कर रहा है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ऑयल आ रहा है तो फिर आपको ट्रांसफार्मर को ही ट्रिप करवा देता है और ट्रांसफार्मर को सेफ रखता है। ऐसा ना हो कि ट्रांसफार्मर हीट करते करते जल के ख़त्म हो गया और हमको पता ही नहीं चला। अब आता है कि हम लोग का ब्रीदर होता है, ब्रीदर, तो ब्रीदर कैसे सांस लेता है उसके बारे में, ब्रीदर कहाँ होता है ये भी जानना होगा। तो हमने देखा कि ट्रांसफार्मर तो हमेशा ऑयल से फुल है। आया कंजर्वेटर, तो कंजर्वेटर के पास एक बार जाते हैं हम लोग। कंजर्वेटर का जो मेन ऑयल और कंजर्वेटर का फिगर था वहाँ पे जाके देखते हैं हम लोग इस चीज़ को, तो बढ़िया से समझ पाएंगे। ये देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये ट्रांसफार्मर था, ये ट्रांसफार्मर से कंजर्वेटर तक देखिए इधर से जा रहा है। ये जो आपको नीचे में पाइप दिख रहा है, देख पा रहे हैं ये, यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको बुकॉज रिले दिख रहा है, ये आपका बुकॉज रिले है और ये कंजर्वेटर है। अब कंजर्वेटर में कभी भी हम लोग फुल ऑयल को नहीं करके रखते हैं, हम लोग एक स्पेस छोड़ते हैं ताकि यहाँ पे जब एक्सपांशन होगा तो यहाँ का ऑयल तो वहाँ जाएगा और जब कॉन्ट्रैक्शन होगा तो वो ऑयल को यहाँ फिर रिटर्न आना है, ठीक है। तो यहाँ पे तो कुछ जगह होना चाहिए ताकि जब यहाँ पे हीट हो ऑयल तो एक्सपांड करके यहाँ पे जा पाए और जब कॉन्ट्रैक्ट हो तो फिर यहाँ आ पाए। तो उसके लिए यहाँ पे गैस भरा हुआ है, लेकिन गैस भी रहेगा तो गैस भी तो प्रेशर बनाएगा। अभी तो हमने देखा कि बुकॉज रिले में गैस ही तो भर के प्रेशर बना के ऑयल का लेवल को नीचे करके ऊपर का जो फ्लोट है उसको ऑपरेट करवा रहा है। तो यहाँ पे भी यदि गैस रहेगा तो ये गैस भी तो ऑयल को यहाँ ऊपर नहीं आने देगा, तो इस गैस को भी बाहर निकलने का कहीं कुछ जुगाड़ लगा के देना होगा हम लोगों को। अब इस गैस को बाहर निकलने के लिए तो चाहे तो हम लोग तो ऊपर में एक थोड़ा खाली जगह छोड़ सकते हैं, उससे गैस आए गैस जाए, लेकिन क्या होगा कि उसके साथ मॉइस्चर आ जाएगा और मॉइस्चर यदि आता है तो मॉइस्चर हमें पता है कि जो ऑयल है ट्रांसफार्मर का ये इंसुलेटिंग टाइप है, बहुत ही ज़्यादा इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी है इसका, और उसमें यदि मॉइस्चर जाएगा तो ये ऑयल को ख़राब कर देगा और ऑयल ख़राब हो गया तो भाई मेरा इंसुलेशन ख़राब हो जाएगा, इंसुलेशन ख़राब हुआ तो फिर ट्रांसफार्मर का ऑपरेशन कैसे हो पाएगा, इसलिए मॉइस्चर नहीं आना चाहिए इसमें। तो इसीलिए हम लोगों ने यहाँ से क्या किया, एक ब्रीदर लगा दिया है। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये देखिए ये एक पाइप आया हुआ है यहाँ पे यहाँ तक, और यहाँ देखिए यहाँ ब्लू कलर का कुछ है, तो ये आपका यहाँ से यहाँ तक जो आया ना ये आपका ब्रीदर है, और यहाँ पे आपका लास्ट में सिलिका जेल लगा हुआ है। इसको हम लोग जूम करके दूसरे फिगर में देखेंगे अभी। तो इसका जूम किया हुआ फिगर के पास हम लोग जाते हैं। ये देखिए ये है सिलिका जेल कैसे लगा हुआ है। तो सिलिका जेल जब ओरिजिनल आता है, जब ड्राई रहता है तो ये ब्लू कलर में रहता है, और जब ये वेट हो जाता है, भींग जाता है, तो ये फिर ह्यूमिडिटी बढ़ने की वजह से ब्लू कलर में चेंज हो जाता है। तो अब क्या होगा, सिलिका जेल जब भी यहाँ से एयर को बाहर लिया जाएगा अंदर, तो सिलिका जेल उससे मॉइस्चर को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा और सिर्फ एयर जाएगा। और उसी तरह मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते करते ये ब्लू कलर में चेंज, ब्लू है अभी, ये पिंक में चेंज हो जाता है। और जब ये पिंक में चेंज हो जाता है तो हमें इसे रिप्लेस करना पड़ता है फिर से ब्लू कलर के जो ड्राई सिलिका जेल है उससे। यहाँ देखिए यहाँ ऑयल सील लिखा हुआ, ये आपका ऑयल सील है। मतलब क्या है कि गलती से यदि ब्रीद ये जो कंजर्वेटर है उसमें पूरा ऑयल भर गया और ब्रीदर के थ्रू मेरा ऑयल ही आने लग गया, तो ऐसा ना हो कि ऑयल नीचे आने लगे, इसलिए हमने यहाँ ऑयल सील भी लगा के रखा, ऑयल यहाँ पे आके रुक जाएगा। कंजर्वेटर जो हम लोगों का होता है उसमें ऑयल लेवल इंडिकेटर भी होता है। यहाँ पे जो देख रहे हैं ये डायल टाइप इंडिकेटर है, लेकिन काफ़ी टाइम आपको डायल टाइप नहीं दिखेगा, बल्कि आपको सिंपल दिखेगा लेवल टाइप। लेवल टाइप क्या है आपका, ये जो देख रहे हैं आप यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे कुछ जगह बना हुआ होगा, यहाँ पे ग्लास लगा हुआ होगा परपेंडिकुलर, और वो ग्लास में ही आपको डायल दिया हुआ रहेगा, वन टू थ्री फोर ऐसे करके लेवल दिया हुआ रहेगा, और उसी लेवल से आपको देखना है कि कितना ऑयल भरा हुआ है। तो हम लोग इसको कभी भी फुल भर के नहीं रखते हैं और इसको बहुत ज़्यादा खाली भी नहीं करना है। देखिए इसको मैं एक बार जूम करके दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कितना स्टेप है, एक इम्प्टी स्टेप है और एक फुल स्टेज है। ये इम्प्टी स्टेज, ये फुल स्टेज। इसके बाद एक डायल यहाँ पे वन टू थ्री। तो आपको जो लेवल टाइप में बता रहा हूँ उसमें भी पांच ही लेवल मिलता है। एक इम्प्टी होगा जो कि आपको रखना नहीं है। आपको हमेशा इस लेवल के आसपास जब ऑयल टॉप अप करते हैं तो करके छोड़ना पड़ता है, जो कि आपका थर्ड लेवल हम लोग बोलते हैं, उस लेवल तक करके छोड़ देते हैं हम लोग, और ये ट्रांसफार्मर इसके बाद ऑपरेट करते रहता है।
तो आपने डायल देख लिया कि कैसे ऑयल को लेवल को हम लोग देखते हैं। अच्छा हाँ, ये याद रखना है कि कभी इसको एम्प्टी भी नहीं होने देना है, कभी फुल भी नहीं होने देना है। इस चीज़ पे आपको खासा ध्यान रखना है। अब देखिए बताया जा रहा है मैग्नेटिक ऑयल लेवल गेज, जो अभी आपने देखा ना इंडिकेटर, ऑयल इंडिकेटर, वो मैग्नेटिक ऑयल लेवल गेज ही है, या फिर उसको ऑयल लेवल इंडिकेटर बोल लीजिए। ये मैग्नेटिक प्रिंसिपल पे काम करता है। तो देख लेते हैं कि कैसे ये मैग्नेटिक प्रिंसिपल पे काम करता है। This device is used to indicate the position of transformer insulating oil level in conservator of transformer. This is a mechanical device. ये मैकेनिकल डिवाइस है और क्यों यूज़ हो रहा है, कंजर्वेटर में क्या ऑयल लेवल है उसको दिखाने के लिए। फिर से सेम फिगर आ गया हम लोगों के पास। अब magnetic oil level indicator of transformer consist of mainly three part और one float, bevel gear arrangement and indicating dial. ये तीन पार्ट को मिला के ये बना हुआ है। आगे देखते हैं कंस्ट्रक्शन के बारे में। Construction of M O L G या फिर M O G. Let explain the construction of magnetic oil level gauge or MOG from its dial part. The dial of this device has a scale empty to full, ये हमने देख लिया है। It has, uh, some intermediate division such as one by four, one by one और थ्री बाई फोर, ये भी हमने देख लिया था। The prescribed oil level at either 30 degree Celsius और 35 डिग्री एम्बियंट टेम्परेचर में also be indicated on the dial. अब डायल पे ये भी दिखाया जाता है कि 30 या 35 डिग्री सेल्सियस जब होता है तो हमको कितना ऑयल रखना है। ये क्यों रखते हैं हम लोग करके, इसलिए करके रखते हैं ताकि जब भी हम लोग वहाँ पे चेक करने के लिए जाएँ तो ऐसा ना हो कि वहाँ पे हम लोग जाके चार्ट मिलाने लग जाएँ। सिंपल हम लोग देखें कि ठीक है अभी 30-35 डिग्री सेल्सियस आसपास टेम्परेचर है तो अभी मेरा अप्रॉक्स इतना ऑयल लेवल होना चाहिए। यदि नहीं है इसका मतलब है कि मेरे ट्रांसफार्मर में या तो ऑयल कम हो गया है या तो ट्रांसफार्मर में कोई प्रॉब्लम है, लोड बढ़ रहा है, ट्रांसफार्मर में कोई फॉल्ट आ गया है, ऐसा कुछ हो सकता है। तो हम लोग, अ, ईजी रीडिंग के लिए वो चीज़ करके रखते हैं ट्रांसफार्मर में। A mercury switch and a bevel gear is fixed with pointer. When pointer rotates, the alignment of mercury switch also change according to the angle of rotation of pointer. One ball type or drum type, uh, float is attached with a sufficient long float arm. One unit of bevel gear is fitted on the other side of float arm. Other unit of bevel gear is magnetically coupled with pointer and mercury switch arrangement. The bevel gear arrangement is positioned inside the conservator tank of transformer and dial. Pointer mercury switch are positioned outside the conservator tank.
और इसके बाद वर्किंग प्रिंसिपल है, तो इसमें आपको बेसिकली यही बता रहा है कि जो हम लोग बाहर देख पा रहे हैं डायल, उसमें एक डायल है, डायल में हम लोगों ने पॉइंटर भी देखा और एक मरकरी स्विच भी है। ये मरकरी स्विच क्यों है, जब आपका ऑयल लेवल बहुत कम या बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो हमको अलार्म चाहिए, तो उस चीज़ के लिए एक मरकरी स्विच भी है उसमें। और अंदर में क्या है, ये मैग्नेटिक ऑपरेटेड है, तो जो ऊपर में हम लोग बिवेल गियर का भी अरेंजमेंट होता है और नीचे भी एक बिवेल गियर है ट्रांस ट्रांसफार्मर के कंजर्वेटर के अंदर, और ये दोनों बिवेल गियर जो आपस में कनेक्टेड कैसे हैं, वाया मैग्नेटिकली कपल्ड है, वो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी से वो कपल्ड किया हुआ है, ठीक है। तो वही बोल रहा है other unit of bevel gear is magnetically coupled with pointer and mercury switch arrangement. अब जो अंदर में है बेवल गियर वो कैसे ऑपरेट होता है, वो ऑपरेट होता है आपका जो फ्लोट है उससे, नीचे एक फ्लोट है तो सबसे पहले फ्लोट ऊपर या नीचे जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आपका क्या ऑपरेट होगा, अंदर का जो विवेल गियर है वो, और उस विवेल गियर से क्या ऑपरेट होगा, बाहर का विवेल गियर, और उस बाहर के विवेल गियर से पॉइंटर ऑपरेट होगा, और पॉइंटर के अकॉर्डिंग आपका मरकरी स्विच भी ऑपरेट होगा। तो ये सारा चीज़ आपका पॉइंटर का अरेंजमेंट है। अब वर्किंग प्रिंसिपल को समझते हैं। All oil immersed distribution and electrical power transformer are provided with expansion vessel which is known as conservator of transformer. This vessel take care of oil expansion due to temperature rise. When transformer insulating oil is expanded, the oil level in the conservator tank goes up. ये सारे चीज़ को हमने पहले ही समझ रखा है। अब देखिए इसको खोल के दिखाया है, यहाँ आप देख पा रहे हैं एक फ्लोट है, ये फ्लोट ऊपर या नीचे जाएगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका बिवेल गियर है, ये ऑपरेट होगा। इस बिवेल गियर को मैग्नेटली कपल्ड करते हैं यहाँ पे इसके साथ, और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक पॉइंटर है, पॉइंटर का टर्मिनल यहाँ पे देख पा रहे हैं, पॉइंटर टर्मिनल जो कि आपका अलार्म को ऑपरेट करवाएगा, और यहाँ पे डायल आपका एक लगा हुआ होता है। चलिए, तो ये आपने देख लिया। यहाँ भी सेम फिगर आपको दिखाया गया। ये कुछ ट्रांसफार्मर में आपको डायल टाइप मिल जाएगा, नहीं तो ज़्यादातर में अभी आपको लेवल टाइप ही मिलता है। Again when oil volume is recorded, again when oil volume is reduced due to fall in oil temperature, the oil level in the conservator goes down, but it is essential to maintain a oil level in the conservator tank of transformer even at lowest possible temperature. All large electrical power transformers are therefore provided with a magnetic oil level indicator or MOG. In conventional conservator tank, a lightweight hollow bowl or drum float on the transformer insulating oil. The float arm is attached with bevel gear, as we already explained during the discussion of construction of magnetic oil level. Naturally, the position of Float goes up and down depending upon the oil level in the conservator. Consequently, the alignment of float arm change. तो वही फ्लोट का ऑपरेशन बताया कि जैसे जैसे ऑयल का लेवल अप या डाउन होगा फ्लोट का पोजीशन चेंज होगा। और साथ में बताया है कि टेम्परेचर कितना भी कम हो जाए, मतलब कितना भी कॉन्ट्रैक्शन हो जाए ऑयल का, लेकिन कंजर्वेटर में कुछ ना कुछ ऑयल रहना चाहिए, खाली नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए हम लोग एम ओ एल जी या फिर एम ओ एल आई लगाते हैं, जो कि कम होने से हमको इंडिकेशन देगा कि देखो भाई कम हो रहा है, देख लो आके कुछ प्रॉब्लम है क्या, और नहीं है तो ऑयल टॉपअप करो, कम से कम ऑयल तो ख़त्म हो गया, ये तो प्रॉब्लम है हमारे साथ। Consequently, the bevel gear of rotate, the movement of bevel gear is transmitted to the pointer outside the conservator. As the pointer is magnetically coupled with bevel gear, the pointer of magnetic oil level indicator is also incorporated with mercury switch, so it is need not to say when oil level in the conservator goes up and down, the pointer moves on the MOG dial to indicate the actual level of transformer insulating oil in the conservator tank. तो ये सारी चीज़ हमने पहले बताया, फ्लोट, फ्लोट के साथ बीवेल गियर और बीवेल गियर के साथ पॉइंटर ऑपरेट होगा, पॉइंटर के साथ मरकरी स्विच। तो इसी चीज़ को एक्सप्लेन किया है। आगे देखिए फिर से मरकरी स्विच के बारे में बता दिया। As the alignment of mercury switch change along with the pointer, the switch closes and actuated an audible alarm when pointer reaches near empty position. जब नियर एम्प्टी पोजीशन आएगा तो अलार्म देगा। On the dial of magnetic oil level gauge, this event alert us for topping up oil in the electrical power transformer. In air cell conservator, the float arm is attached with air cell and alignment of float arm changes with the changing in size of air cell due to the expansion and contraction of oil. Air cell type का यदि कंजर्वेटर है तो उसमें फ्लोट जो है वो एयर के साथ चेंज होगा, अलाइनमेंट जो है फ्लोट का। तो ये हमने एम ओ एल जी के बारे में देख लिया, कंजर्वेटर देख लिया, बुकॉज रिले देख लिया, एम ओ एल जी के बारे में देख लिया। अब है oil temperature and winding temperature indicator of transformer. ये कहाँ पे होगा आपका? मार्शलिंग बॉक्स याद है, एक नाम लिया था मार्शलिंग बॉक्स, जी हाँ। तो ये मार्शलिंग बॉक्स में होगा। यहाँ पे आपको ओ टी आई यानी कि ऑयल टेम्परेचर इंडिकेटर या फिर W T I winding temperature indicator, ये दोनों चीज़ देखने को मिलेगा। तो इससे पहले हमने जब स्टडी कर रहा था तो देखा था कि वाइंडिंग का टेम्परेचर मैक्सिमम 50 डिग्री सेल्सियस और ऑयल का टेम्परेचर मैक्सिमम 40 डिग्री सेल्सियस, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उससे ज़्यादा होने से आपका ट्रांसफार्मर को ट्रिप कर जाना चाहिए, ऐसा हम लोग अरेंजमेंट करके रखते हैं। तो ये चीज़ को मेजर भी तो करना होगा कि 40-50 कब हुआ, तो इसलिए हम लोग यहाँ पे डब्ल्यू टी आई और ओ टी आई का अरेंजमेंट करके रखे हुए हैं। चलिए इस चीज़ को भी देखते हैं।
The instrument indicate instantaneous temperature of oil and winding of transformer. This also record maximum temperature rise of oil and winding. This instrument operate high temperature alarm at a predetermined value of allowable temperature limit. Temperature indicator of transformer can also trip the circuit breaker associated with the power transformer when the temperature of oil or winding reaches a permitted limit. अब जो इंस्ट्रूमेंट है इसमें आपका इंस्टेंटेनियस जो टेम्परेचर है उसको बताता है, ऐसा नहीं कि कल का टेम्परेचर आज बता रहा है। और साथ में जो मैक्सिमम टेम्परेचर अभी तक गया है उसको भी वो इंडिकेट करते रहता है। और हम लोग यदि इसमें पहले से ऐसा कुछ सेट करके रखे हैं कि इतना टेम्परेचर जाने के बाद इसको ट्रिप करना है, तो वो भी करने लायक ये होता है। This device also control the cooling system transformer. अच्छा हाँ, ट्रांसफार्मर में कूलिंग सिस्टम भी होता है, फ़ैन भी होता है। वो शायद मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया था, और नहीं दिखाया था तो फिर दिखा देता हूँ कहाँ पे होता है। और ये जो फ़ैन होता है ये हमेशा नहीं चलता। मैंने आपको दो कैरेक्टरिस्टिक्स बताया था कि एक है ऑयल नेचुरल, याद है ना, O N A N, oil natural air natural, और एक है O N A F, oil natural बोलिए एयर फोर्स। तो ये हमेशा और एक चीज़ पे ऑपरेट नहीं करता, ऐसा नहीं कि हमेशा ओ एन ए एन होगा या फिर ओ एन ए एफ होगा, ये दोनों पे ऑपरेट कर सकता है। ऐसा हम लोग इसको अरेंजमेंट दे के रखते हैं। यदि कम हीट हो रहा है ऑयल तो ये O N A N mode पे ऑपरेट करेगा, मतलब एयर नेचुरल कूल्ड होगा। और यदि ये ज़्यादा हीट हो रहा है ऑयल तो इसको कूलिंग करने के लिए हमको क्या करना होगा, इसके लिए हमको फैन को चालू कर देना है, एयर को फोर्स करके कूल करवा देंगे। तो ये कब हीट हो रहा है ज़्यादा, कब कम हीट हो रहा है, ये कैसे पता चलेगा? तो यही जो W T I O T I है, इससे हमको पता चलता है कि कब कम हो रहा है या कब ज़्यादा हो रहा है। तो उसके अकॉर्डिंग ये जो है ये फ़ैन को चालू या बंद करेगा। वही बोल रहा है, this device also control the cooling system of transformer, switch on the cooling equipment when the winding attain a preset high temperature. जो पहले से हाई टेम्परेचर सेट करके रखे हैं उतना जब जाएगा तो स्विच ऑफ हो जाएगा और टेम्परेचर ड्रॉप करेगा और फिर एस्टैब्लिश हो जाएगा, फिर से फैन बंद हो जाएगा, जब जितना चाहिए उतना आ जाएगा। तो इससे पहले मैं आपको एक बार फ़ैन दिखा देता हूँ कि फ़ैन आपका कहाँ पे होता है। देखिए ये आपका ट्रांसफार्मर का फिगर आ गया। ये देखिए, ये जो देख रहा है ना आप, ये आपका, ये तीनों, ये तीनों आपका फ़ैन का ही अरेंजमेंट है। ये आपका फ़ैन है, कभी-कभी फ़ैन यहाँ ऊपर में भी होता है, कभी-कभी यहाँ नीचे में भी होता है। तो ये फ़ैन है, ये फ़ैन कब ऑपरेट करेगा वो इसी चीज़ से डिसाइड होता है।
चलिए, तो ये हमने देख लिया। अब है type of temperature indicator of transformer, कितने टाइप का टेम्परेचर इंडिकेटर होता है। तो मेनली हमने देखा कि दो टाइप का होता है, क्या क्या होता है, ऑयल टेम्परेचर और दूसरा क्या होता है, वाइंडिंग टेम्परेचर। इसके अलावे भी पावर ट्रांसफार्मर में कुछ कुछ इंडिकेटर हो सकता है, उसके बारे में बोल रहा है। There is another type of temperature indicator often used in power transformer which is little bit different principally and this is remote temperature indicator. मतलब रिमोट टेम्परेचर इंडिकेटर भी पावर ट्रांसफार्मर में यूज करते हैं कभी-कभी। अब देखिए construction of temperature indicator of transformer कैसे बना हुआ होता है। This indicator are provided with a sensible sensing bulb. This sensing bulb is placed in a pocket on the roof of transformer tank. The pocket is fitted with transformer oil. Uh, the bulb is connected to the instrument housing by mean of flexible connecting bulb. Tubing consists of two capillary tube. One capillary tube is connected to the operating bellow of the instrument and other a compensating bellow. Compensating bellow compensate variation of ambient temperature. The pointer is fixed with steel carriage on which normally four mercury switches are mounted. The make and break temperature of this mercury switch can be adjusted separately. One mercury switch is used to operate cooling fan, one mercury switch is used to, uh, switch on oil pumps, one mercury switch is for high temperature alarm, and last switch is used to intertrip the transformer in extremely high temperature condition. In addition to this, the dial of oil temperature indicator is also provided with dummy pointer which is pushed by main pointer when temperature rises. When main pointer move back to decreasing temperature, the dummy pointer stay at maximum temperature position of the main pointer. This indicate maximum temperature rise of transformer during a preset period of time. अब देखिए यहाँ पे उसी चीज़ का फिगर दिया है, तो हम लोग फिगर से समझेंगे तो अब बेहतर समझ में आएगा। सबसे पहले ये बताया गया है कि ये जो ट्रांसफार्मर में हम लोग टेम्परेचर इंडिकेटर लगाते हैं, ये रूफ ऑफ ट्रांसफार्मर पे लगा होता है। रूफ ऑफ ट्रांसफार्मर मतलब क्या, छत पे नहीं, ज़मीन पे। ये ट्रांसफार्मर का मान लीजिए ज़मीन है, यहाँ पे देखिए ये ट्रांसफार्मर का ज़मीन है, तो इसके नीचे ये लगाया हुआ है। अब यहाँ पे एक सेंसिंग बल्ब लगाया हुआ है, जैसा कि यहाँ पे आपको दिखा रहा है। ये देखिए एक सेंसिंग बल्ब है, यहाँ एक पॉकेट भी है।
ये कैपिलरी ट्यूब है, ये कैपिलरी ट्यूब से क्या होता है, ऑयल इसमें आता है। और ये कैपिलरी ट्यूब कहाँ पे कनेक्टेड है, ट्रांसफार्मर। ये ट्रांसफार्मर से ऑयल इसमें आया। अब ये ऑयल में यहाँ जो सेंसिंग बल्ब है, ये सेंसिंग बल्ब से डिसाइड करेगा कि कितना टेम्परेचर यहाँ पे है। और जब ये डिसाइड हो जाएगा कि कितना टेम्परेचर यहाँ पे है, तो उसी टेम्परेचर के अकॉर्डिंग इसमें चार तरह के अलार्म लगे हुए होते हैं, ठीक है। तो ये चारों अलार्म का पोजीशन होता है। तो चारों अलार्म जो है, सॉरी चार अलार्म मैं बोल रहा हूँ, चार मरकरी स्विच इसके साथ कनेक्टेड होते हैं। तो सबसे पहला जो मरकरी स्विच होता है वो होता है फ़ैन को चालू करने के लिए, ताकि फ़ैन चालू करके उसको ठंडा किया जा सके। इसके बाद दूसरा जो मरकरी स्विच है, यदि वो क्लोज हो जाता है उस सेंसिंग बल्ब जैसे वो टेम्परेचर सेंस कर रहा है, वो ऊपर या नीचे जा रहा है उसके अकॉर्डिंग, तो दूसरा यदि ओपन होता है, क्लोज होता है, तो वो ऑयल को पंप करने के लिए स्टार्ट कर देगा। मतलब अब फैन से भी कूल हो रहा है और जल्दी जल्दी ऑयल को भी पंप किया जा रहा है ताकि उसको कूल किया जा सके। तीसरा मरकरी स्विच यदि क्लोज हो जाता है तो तीसरा मरकरी स्विच क्या कराएगा, हाई टेम्परेचर का अलार्म देगा। और यदि चौथा हो जाता है, इसका मतलब बहुत ज़्यादा हीट हो गया, और जब बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है तो क्या करना है हमको, ट्रांसफार्मर को ऑफ कर देना है। तो उसके लिए वो दोनों साइड के सीबी को ट्रिप करवा देगा। इसके साथ साथ एक डमी पॉइंटर भी रहता है। ये डमी पॉइंटर इसलिए है ताकि जब जो मेन इंडिकेटर है वो ऊपर जाएगा तो वो डमी पॉइंटर को भी खींच के ऊपर तक ले जाएगा जहाँ तक मैक्सिमम गया, और जब वो नीचे आएगा तो डमी पॉइंटर वहीं पर रह जाएगा, वो नीचे नहीं आएगा। तो इससे क्या होगा, हमको पता चलेगा कि अभी तक हाईएस्ट जो हमारा टेम्परेचर गया है वो कितना गया है। अब देखिए, ये तो हमने देखा कि बेसिकली किस प्रिंसिपल पे काम करता है। अब देखते हैं ऑयल टेम्परेचर इंडिकेटर के बारे में, स्पेसिफिकेशंस देख लेते हैं इसका। तो ऑयल टेम्परेचर इंडिकेटर जो है ये किस चीज़ के लिए यूज़ होता है, आप बताओ। ऑब्वियस है, ऑयल लिखा हुआ है तो ऑयल का ही टेम्परेचर बता रहा होगा। लेकिन ये क्या करता है, टॉप ऑयल टेम्परेचर क्या है वो बताता है, ठीक है। और साथ में ट्रांसफार्मर को तो प्रोटेक्शन देना ही है, हमने तो चार ठो मरकरी स्विच भी लगा के रखा है उसके लिए। ऑपरेटिंग प्रिंसिपल के बारे में देखिए, this device measure top oil temperature with the help of sensing bulb immersed in the pocket by using liquid expansion in the bulb through a capillary line to operating mechanism. A link or lever mechanism amplify this movement to disc carrying pointer and mercury switch. When volume of liquid is operating mechanism changes, the valve attached to end of capillary tube expands and contract. This movement of below is transmitted to pointer in the temperature indicator of transformer through a lever link mechanism.
वाइंडिंग टेम्परेचर इंडिकेटर इसके बाद आ गया है आपका। तो इसको सबसे पहले समझ लीजिए क्या बोला यहाँ पे। यहाँ पे बोल रहा है कि सबसे पहले जो हमने देखा कैपिलरी ट्यूब, कैपिलरी ट्यूब के बाद आपने क्या देखा कि नीचे एक पॉकेट है। इसको एक बार फिर से देखिए, ये जो है आपका पॉकेट है और इस पॉकेट में यहाँ पे एक सेंसिंग बल्ब है। मतलब ये जो है, मान लीजिए मरकरी दिया हुआ है, तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा तो मरकरी जो है वो एक्सपांड करेगा और ये एक्सपांड करेगा तो इसके एक्सपांशन के साथ एक बिलो लगा हुआ है और ये बिलो जो अटैच्ड है कैपिलरी ट्यूब में, ये बिलो फर्दर आपका पॉइंटर से अटैच्ड है और ये पॉइंटर्स जो डिस्क टाइप का है, ये पॉइंटर फिर ऑपरेट करेगा और ये पॉइंटर जो है लीवर मैकेनिज्म से चलता है और ये पॉइंटर के साथ बाकी के जो हमने देखे थे कि मरकरी स्विच है वो सारे चीज़ पॉइंटर के साथ लगे हुए हैं। अगर वाइंडिंग टेम्परेचर इंडिकेटर, तो ये कैसे काम करेगा? ऑयल का तो हमने ऑयल टेम्परेचर मेजर कर लिया, लेकिन वाइंडिंग को कैसे मेजर कर सकते हैं? ऑब्वियस सी बात है कि किसी कंडक्टर में कैसे हम लोग रेजिस्टेंस मेजर करेंगे, of course resistance measurement method से पता कर लेंगे। तो ये बोल रहा है this device measure the L V and H V winding temperature. A winding temperature indicator is also used as protection of transformer. देखिए ये आपका फिगर दिया हुआ है, इस पर आप इसको देख सकते हैं। ये जो आपका डमी पॉइंटर के बारे में हमने स्टडी किया कि डमी पॉइंटर मैक्सिमम जहाँ जाता है वहाँ पे जाकर रुक जाता है और ये आपका एक्चुअल पॉइंटर ये आपका मूव करता है। आपको बताया गया कि चार इसमें मरकरी स्विचेज होते हैं, देख लीजिए एक दो तीन चार, चार मरकरी स्विच देख लिया, डमी पॉइंटर देख लिया और ये पॉइंटर देख लिया। ये एक स्केल पे चल रहा है, बाकी अंदर का मैकेनिज्म आप पहले ही देख चुके हो। अब इसका ऑपरेटिंग प्रिंसिपल देखिए। The basic operating principle of W T I is same as O T I, but the difference is that the sensing bulb pocket on transformer top cover is heated by heater coil surrounded it. This heater coil is fed by secondary of current transformer associated with transformer winding. Hence, the current through the heater coil is directly proportional to the current through transformer winding. This is because there is no scope of direct measuring of temperature inside a winding. When load of transformer increases, the winding temperature is also increases, and this increased temperature is sensed by sensing bulb as the heater coil surrounds it. Best of the working principle of winding temperature indicator is same as oil temperature indicator.
ये देखिए, ये टॉप ऑफ ट्रांसफार्मर दिखाया गया है। ये टॉप ऑफ ट्रांसफार्मर में आपका यहाँ पे आपको डब्ल्यू टी आई और ये ओ टी आई का कैपिलरीज मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से डब्ल्यू टी आई और ओ टी आई का आपको कैपिलरीज मिल गया। इसके बारे में बताया जा रहा है कि डायरेक्ट वाइंडिंग का टेम्परेचर को तो मेजर हम लोग कर नहीं सकते हैं, तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं और जो पॉसिबल है वो हमने किया है। यहाँ पे ट्रांसफार्मर के टॉप पे, ट्रांसफार्मर के टॉप पे एक सेंसिंग बल्ब को रखा है और इसके सराउंडिंग में एक हीटर कॉइल रखे हैं। अब ये हीटर कॉइल से जितना हीट होगा वो सेंसिंग बल्ब उसको सेंस करेगा, उसके अकॉर्डिंग ये हमारा जो डब्ल्यू टी आई है उसको मूवमेंट करवा के हमको इंडिकेशन देगा कि कितना टेम्परेचर हुआ है। लेकिन ये हीटर कैसे हीट करेगा? सराउंडिंग टेम्परेचर से नहीं, ये हीटर को हम लोग फीड देंगे कहीं से, और ये हीटर को हम लोग फीड देते हैं सेकेंडरी ऑफ करंट ट्रांसफार्मर। एक करंट ट्रांसफार्मर हमने लगा दिया है, कहाँ से? जो हमारा ट्रांसफार्मर है उसके सेकेंडरी से, जो हमारा ट्रांसफार्मर है उसका जो कॉइल है उस कॉइल से हमको हमने as a current transformer use किया, और उसका जो सेकेंडरी कॉइल है उसमें हमने एक हीटर कनेक्ट किया है, और वो हीटर अब कैसे हीट होगा? अकॉर्डिंग टू जैसे आपका वाइंडिंग में करंट फ्लो करेगा, वो करंट इंडिकेट करने के लिए वो करंट ट्रांसफार्मर उसका रिफ्लेक्शन दिखेगा, और उस रिफ्लेक्शन को हमने यूज़ कर लिया हीटर में, और वो हीटर हीट करेगा। वो हीटर हीट किसको करेगा? आपका सेंसिंग बल्ब को, और वो सेंसिंग बल्ब जब हीट होगा तो वो इंडिकेशन देगा आपको पॉइंटर पे। तो इस तरह से आपने इनडायरेक्टली जो करंट फ्लो कर रहा है उसमें, उसके अकॉर्डिंग आपने उसका हीट का एक स्केल बना लिया और आपने स्केल करके बता दिया कि कितना हीट मेरा वाइंडिंग में हो रहा है। अब इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं इसका प्रोटेक्शन के लिए भी। बाकी जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो सेम है आपका, जैसे हम लोग का ऑयल टेम्परेचर इंडिकेटर था वैसे ही। अब देखिए यहाँ पे आपको दिखाया गया है कि आउटलेट भी होता है हम लोग का ट्रांसफार्मर में, आउटलेट वाल्व, ये देख पा रहे हैं आप। आउटलेट वाल्व क्यों है कि कभी आपको यदि ट्रांसफार्मर को ड्रेन आउट करने का ज़रूरत पड़ा, आपको लगा कि इसका ऑयल को ड्रेन आउट करना है, तो आप कैसे करोगे? बाहर से बाल्टी ले जाके उसमें डुबा के निकालोगे क्या ऑयल? नहीं, तो ऐसा नहीं करना पड़े, इसलिए हमने एक आउटलेट वाल्व बना दिया। अब आउटलेट वाल्व बना दिया तो ये आउटलेट वाल्व को तो क्लोज करके रखना होगा ना हर टाइम, ऐसा तो नहीं कि हर टाइम खोल के रखेंगे, पता चला ऊपर से डाल रहे हैं नीचे से निकल रहा है, ऊपर से डाल रहे हैं नीचे से निकल रहा है। तो इसको क्लोज करने के लिए एक वाल्व लगा दिया यहाँ पे। अब ये वाल्व को ऐसा हो सकता है कोई जाके ऑपरेट कर दिया, सर कोई ऑपरेट कर देगा तो सारा तेल निकल जाएगा, और ऐसा तो है नहीं कि वो फिर से ला के भर देंगे, फिर से निकाल देगा कोई, फिर से भर देंगे, इसलिए इसको हम लोग लॉक करके रखते हैं। भाई एक चेन हम लोग इसको बांध के रखे हैं, देख पा रहे हैं आप, और इसको लॉक कर देते हैं ताकि कोई इसको तेल को खोल ना पाए अपने से।
यहाँ पे देख पा रहे हैं आप एच बी बुशिंग और एल बी बुशिंग का फिगर है। ये देखिए, ये आपका एच बी इसमें आता है और ये आपका एच बी बुशिंग का फिगर है और ये आपका एल बी बुशिंग का फिगर है। तब इसमें पावर आता है, इससे पावर जाता है। तो आगे हमको इसके बारे में भी जानना है। H B bushing L B bushing देख लिया आपने। अब है pressure release device. Pressure release device क्या होता है? आपका प्रेशर यदि वहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ गया है गैस के वजह से, तो इसको हम लोग ओपन करते हैं, तो इससे क्या होता है, गैस जो है वो बाहर आ जाता है। तो इसलिए प्रेशर रिलीज डिवाइस लगा के रखते हैं। इसमें एक इंडिकेटर भी होता है, ये आप देख पा रहे हैं इंडिकेटर। ये इंडिकेटर आपको इंडिकेट करता है कि कितना प्रेशर है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग इसका यूज़ करेंगे। अब प्रेशर रिलीफ डिवाइस या फिर प्रेशर रिलीफ वाल्व दो टाइप का हो सकता है, एक रप्चर डिस्क टाइप है और एक स्प्रिंग लोडेड टाइप है। अब दोनों के बारे में हम लोग देखेंगे आगे क्या होता है। तो जो रप्चर डिस्क टाइप है उसके बारे में देखिए। A rupture disc also known as pressure safety disc, burst disc और ब्रस्टिंग डिस्क और burst diaphragm is a non-reclosing pressure relief device that is in most use protect a pressure vessel, equipment or system from over pressurizing or potentially damaging vacuum condition. A rupture disc is type of sacrificial part because it has one-time use membranes that fail at the predetermined differential pressure, either positive or vacuum. A ruptured disc is a type of sacrificial part because it has one-time use membrane that failed at a determined differential pressure, either positive or vacuum. Same चीज़ को रिपीट किया है। तो ये देखिए आपको दिखाया गया है प्रेशर रिलीज वाल्व का जो हमने यहाँ पे देखा रप्चर डिस्क टाइप, ये रप्चर डिस्क टाइप है। ये क्या होगा कि एक स्पेसिफिक प्रेशर आ जाए या फिर अंदर में एक स्पेसिफिक वैक्यूम क्रिएट हो जाए, डिफरेंशियल प्रेशर अंदर अलग हो गया बाहर अलग हो गया, तो उसके वजह से जो प्रेशर क्रिएट होगा डिफरेंशियल प्रेशर, उसके वजह से ये ब्रस्ट हो जाएगा, खुद को सेक्रीफाई कर देगा ट्रांसफार्मर को बचाने के लिए, खुद ब्रस्ट कर जाएगा, दोनों साइड का जो आपका प्रेशर है दोनों को मिला देगा और फिर बोलेगा भाई ट्रांसफार्मर तू सेफ रह, मैं गया। खुद को बलिदान चढ़ाने के लिए ही ये आया है, इसलिए हम लोग इसको बोलेंगे सैक्रिफिशियल पार्ट, सेक्रीफाई करता है। तो इस तरह से ये सेक्रीफाई करके ट्रांसफार्मर को प्रोटेक्ट करता है ताकि ओवर प्रेशराइजिंग नहीं हो। अब देखिए यहाँ पे एक फिगर दिखाया है कि इधर से आपको पॉजिटिव प्रेशर मिल रहा है बहुत ज़्यादा और इधर से वैक्यूम प्रेशर है, तो ऐसे केस में क्या होगा, ये ब्रस्ट कर जाएगा।
The membrane is usually made out of metal, but nearly any material or different material in layer can be used to suit a particular application. Rupture disc provide instant response uh, within millisecond to an increased or decrease in system pressure, but once the disc has ruptured, it will not reseal. Major advantage of application of rupture disc compared to using pressure relief valve include leak tightness and cost. अब हमने ये तो देख लिया कि एक बार में ब्रस्ट कर जाता है। इसका एक और एडवांटेज क्या है? इसका एक और एडवांटेज ये है कि ये बहुत ज़्यादा टाइट होता है और कॉस्ट इफेक्टिव है। पता है ना, इंजीनियरिंग का काम यही है कि आप बढ़िया से बढ़िया चीज़ बनाओ लेकिन कॉस्ट इफेक्टिव रखो उसको। तो ये कॉस्ट इफेक्टिव है और पूरा टाइट भी है, लेकिन इसके साथ प्रॉब्लम यही है कि एक बार फटा तो ख़त्म हो गया। लेकिन एक एडवांटेज ये भी है कि ये बहुत जल्दी रिस्पॉन्स करता है, एकदम मिली सेकेंड में रिस्पॉन्स होता है, प्रेशर बढ़ा नहीं है फटेगा, मतलब कोई चांस ही नहीं है कि ये दूसरे को फटने देगा, भाई सबसे पहले मरेगा। तो यही, तो इसको हम लोग यूज कर सकते हैं। ये मेटल का ही बना हुआ होता है, लेकिन हम लोग लेयर पे दूसरे दूसरे मटेरियल को रखते हैं। Rupture disc are commonly used in oil field application. They can be used as a single protection device or as a backup device for a conventional safety valve if the pressure release, uh, pressure increases and the safety valve failed to operate, the rupture disc will burst. Rupture discs are often used in combination with safety relief valve, isolating the valve from the process, thereby saving on valve maintenance and creating a leak tight pressure relief solution. अच्छा, जो रप्चर डिस्क है उसको सेफ्टी रिलीफ वाल्व के साथ भी हम लोग ऑपरेट करते हैं ताकि रप्चर डिस्क पहले ऑपरेट करे और सेफ्टी रिलीफ वाल्व जो है वो बैकअप के तौर पे काम करता रहे, या फिर किसी एक का मेंटेनेंस कर रहे हैं तो दूसरा जो है वो काम करते रहे। और ये हम लोग का एक तरह से सेकेंडरी प्रोटेक्शन के टाइप से भी काम कर सकता है, या फिर हम लोग यदि चाहें तो प्राइमरी प्रोटेक्शन से भी काम कर सकता है। दूसरा जो है हम लोग का स्प्रिंग लोडेड टाइप, ये क्या है? The pressure relief valve is type of valve used to control or limit the pressure in a system or vessel which can build up for a process upset, instrument or equipment failure or fire. The pressure is relieved by allowing the pressurized fluid to flow from an auxiliary passage out of a system. The relief valve is designed or set to open at a predetermined pressure or to protect pressure vessels and other equipment from being subjected to pressure that exceed their design limit.
तो जो ये स्प्रिंग लोडेड टाइप है, इसके लिए हम लोग एक प्री डिटरमाइंड वैल्यू सेट कर सकते हैं और जब ये इतना जाएगा, इसको हम लोग प्रेशर रिलीफ वाल्व भी बोलते हैं, तो ये खुद ब खुद ओपन हो जाएगा और एक एक्सिलरी पासेस देगा। एक एक्सिलरी पासेस देता है प्रेशर को और जो प्रेशराइज्ड फ्लूइड है वो उससे निकल जाएगा और प्रेशर कम हो जाएगा, तो ये ऑटोमेटिक फिर क्लोज हो जाएगा। When the set pressure is exceeded, the relief valve become the path of least resistance as the valve is forced open and a portion of the fluid is diverted through the auxiliary route. The diverted fluid is usually routed through a piping system known as flare header or relief header to a central elevated gas flare. ये सारा नाम है जिसके जो पाइप से आपका गैस जब निकलता है पीआरवी से, प्रेशर रिलीज वाल्व से, तो आपका यही सारे पाइप के थ्रू होके जाता है। ऐसा नहीं कि वहाँ से निकल गया तो खाली हो गया, पाइप से होके जाता है। Where it is usually burned, और ये जला भी दिया जाता है, इससे जब निकलेगा तो वहाँ पे जल जाएगा ये। And the resulting combustion gases are released to the temperature, और बाहर सिर्फ हमको कंबशन गैस मिलेगा, जला हुआ गैस मिलेगा। As the fluid is diverted, the pressure inside the vessel will stop rising. Once it reaches the valve resetting pressure, the valve will close. The blowdown is usually stated as a percentage of set pressure and refer to how much pressure need to drop before the valve reset. तो यहाँ पे आपको बताया गया कि सबसे पहले तो ये वाल्व एक स्पेसिफिक टेम्परेचर आएगा, प्री डिटरमाइंड टेम्परेचर प्रेशर, तो वहाँ से ये वाल्व ओपन होगा और ये ओपन होके एक स्पेशल पाइप के थ्रू जाता है, जिस पाइप को हम लोग बोलते हैं रिलीफ हेडर या फिर फ्लेयर हेडर या फिर एलिवेटेड गैस फ्लेयर। इसके थ्रू जाता है और जहाँ पे इस जल्दी को क्या करते हैं हम लोग, इसको जला देते हैं और ये बाहर में हमको जला हुआ गैस ही मिलता है। और जब प्रेशर कम हो जाएगा तो प्रेशर कम होने के साथ ही इसका रिलीजिंग रिसेटिंग, अभी तो हमने रिलीज़ किया, अब रिसेट करेंगे। रिसेटिंग प्रेशर पे जब इसका प्रेशर पहुंच जाएगा, चूँकि कुछ जो है फ्लूइड बाहर निकल गया तो अंदर प्रेशर कम हो जाएगा धीरे धीरे, तो रिसेटिंग प्रेशर पे आने के बाद ये खुद ब खुद अपने आप को क्लोज भी कर लेगा। और ये आपका फिगर दिया हुआ है उसी का, प्रेशर रिलीफ वाल्व का। देखिए ये स्प्रिंग लोडेड इसलिए बोलते हैं क्योंकि स्प्रिंग्स लोडेड, अब इसमें जैसे जैसे प्रेशर बढ़ेगा तो ये ओपन होके भेज देगा, और जब प्रेशर कम होगा ये स्प्रिंग फिर से फ्लैक्स हो जाएगा, और स्प्रिंग जब फ्लैक्स होगा फिर से आ, मतलब रिलैक्स हो जाएगा स्प्रिंग, तो फिर से ये अपने आप को क्लोज कर लेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेन टैंक के साथ आपका रेडिएटर जो लगा हुआ होता है, ये आपका देख रहे हैं रेडिएटर, और रेडिएटर में ये वाल्व है। ये वाल्व किस चीज़ के लिए है? रेडिएटर में, ताकि ऑयल जाए, और रेडिएटर में ऑयल जाएगा तो इसका सरफेस बढ़ जाएगा ऑयल का, और फिर ये जल्दी कूल होगा। रेडिएटर बेसिकली ऑयल को कूल करने का एक अरेंजमेंट है।
अब देखिए यहाँ पे हमने ये कंजर्वेटर को देख लिया था, ऑयल लेवल इंडिकेटर को, ये पार्ट हमने देख लिया है। अब हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे एक्सप्लोजन वेंट, ये जो आप देख पा रहे हैं ना, ये डायफ्राम, ये जो कनेक्शन है इसको हम लोग बोलते हैं एक्सप्लोजन वेंट। और ये आपका देखिए कंजर्वेटर के साथ भी कनेक्टेड है। क्या होगा कि जब आपका बहुत ज़्यादा प्रेशर इस पर बन जाता है, बहुत ज़्यादा, तो ये डायफ्राम जो है वो फट जाता है और डायफ्राम फट के और इधर से आपका प्रेशर रिलीज होता है, तो इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं एक्सप्लोजन वेंट। ये लास्ट उपाय है ट्रांसफार्मर को प्रोटेक्ट करने का। अब है motor operated tap changer. Generally जो टैप चेंजर होता है उसको हाथ से ऑपरेट करते हैं, लेकिन कहीं कहीं मोटर ऑपरेटेड भी होता है टैप चेंजर। अभी तो नए नए जितने भी टी एस एस वगैरह बन रहे हैं तो सब में मोटर ऑपरेटेड ही है। तो उसका एक फिगर दिया है यहाँ देखिए, push button for changing tap position ये है। इसके बाद फॉर मैनुअल ऑपरेशन, यदि आपको मैनुअल ऑपरेशन करना है तो इसको पहले आप चेंज कीजिए, फिर मैनुअल ऑपरेशन कीजिए। यहाँ पे गियर बॉक्स है, आप यहाँ से पुश करते हैं तो इसके बाद ये गियर बॉक्स ही डिसाइड करता है कि कितना आपको चेंज करना है। और फिर ये इलेक्ट्रिकल कंट्रोल सर्किट होता है। ऐसा आपका basically motor operator tap changer जो होता है वो ऐसे होता है। एल बी बुशिंग हमने देख लिया था, एच बी बुशिंग भी देख लिया था। दोनों ही जब भी बुशिंग होता है तो उसमें हम लोग आर्किंग हॉर्न लगाते हैं। अब देखिए यहाँ पे आर्किंग हॉर्न दिख रहा है आपको, यहाँ पे भी दिख रहा है। अब जो आपका एच बी बुशिंग होता है उसमें टेन डेल्टा टेस्टिंग लीड होता है। हम लोग आगे देखेंगे कि टेन डेल्टा क्या है, टेन डेल्टा टेस्ट क्यों होता है, वो आगे आएगा। लेकिन अभी देख लीजिए कि एच बी बुशिंग है, एल बी बुशिंग है, और एच बी बुशिंग के नीचे टेन डेल्टा टेस्टिंग लीड और एल बी बुशिंग के नीचे भी टेन डेल्टा टेस्टिंग लीड होता है। अब टैप सेटिंग हम लोग क्यों करते हैं ट्रैक्शन ट्रांसफार्मर में, तो ये चीज़ भी मैंने पहले बताया था कि ट्रैक्शन ट्रांसफार्मर जो जनरली की ऑफलोड टैप चेंजर इसमें प्रोवाइडेड होता है, जिसको आप लोकली या फिर रिमोटली कंट्रोल कर सकते हैं। और टैप के बारे में बताया था कि प्लस टेन परसेंट से लेके माइनस का fifteen percent in the step of five percent change कर सकते हैं। अब देखिए, to decide the correct tap setting of recording voltmeter should be connected at the traction substation to secondary side of potential transformer to ascertain the pattern of voltage variation throughout the 24 hour for at least three typical days. अब कब चेंज करना है, कब चेंज नहीं करना है, तो ये जानने के लिए आपको क्या करना है कि एक वोल्ट मीटर पहले लगा के रख लीजिए और तीन दिन तक ऑब्जर्व कीजिए उसको कि तीन दिन में कब कब क्या क्या वोल्टेज कैसा रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप टेप को सेट कर सकते हैं।
और यहाँ पे आपको टैप दिया हुआ है कि कितना नंबर टैप पर रखेंगे तो क्या परसेंटेज होगा। तो एक नंबर पे पचासी परसेंट है, दो नंबर पे नब्बे परसेंट है, नाइन्टी परसेंट, और थ्री पे आपका नाइन्टी फाइव है, और फोर पे आपका हंड्रेड है, फाइव पे वन हंड्रेड फाइव है, सिक्स पे वन हंड्रेड टेन है। तो ये परसेंटेज कैसे कैसे चेंज होता है ये लिखा हुआ है, ये आपको ट्रांसफार्मर के नेम प्लेट पे भी मिल जाएगा, वहाँ पे उसका डायग्राम देके ये सारा चीज़ बनाया हुआ होता है। बेस्ड ऑन रीडिंग, जो हम लोग को रीडिंग मिला वहाँ पे आप लोग वोल्ट मीटर लगाए थे ना, from the recording the tap position should be fixed so that the daily OHE voltage peaks at the traction substation lies just below 27.5 kV but does not touch 27.5 kV. This will ensure that OHE voltage is well above the minimum of 19 kV at the farthest point of the system even when heavily loaded. Once a year, a 24-hour record of voltage available on the two sides of every neutral section should be taken to make sure that the voltage does not fall below 19 kV at any time. तो 19 kV से नीचे क्यों नहीं फॉल करना चाहिए, ये जान लीजिए सबसे पहले। लोको में यदि हम लोग को 19 kV से कम वोल्टेज मिलता है तो लोको का एक रिले होता है जो लो वोल्टेज रिले होता है, वो ऑपरेट कर जाएगा और फिर उसका डीजे ओपन हो जाएगा, डिसजॉइंटर, और लोको नहीं चल पाएगा। ऐसे तो हम लोग ओएचई के लिए बोलते हैं कि 22.5 से लेकर 27.5 के बीच में हम लोग वोल्टेज रखेंगे, लेकिन मिनिमम भी गया तो 19 केवी से नीचे नहीं जाना चाहिए, नहीं तो फिर तुरंत ऑपरेशन डिपार्टमेंट से कॉल आएगा टीपीसी में, भाई आपका वहाँ पे पावर नहीं आ रहा है। फिर हम लोग उसके लिए तुरंत से देखना होगा कि ब्रेकडाउन क्या हो गया। तो इसलिए 19 केवी से कम नहीं होना चाहिए। तो हम लोग कोशिश करते हैं कि हम लोग को पता है कि डिस्टेंस के साथ वोल्टेज ड्रॉप होता है, तो सबसे कम वोल्टेज कहाँ होगा, जहाँ न्यूट्रल सेक्शन है एसपी के पास। तो हम लोग को साल में एक बार वहाँ पे जाके 24 आवर के लिए मेजर करना है कि 19 केवी से कम वोल्टेज तो कभी नहीं होता ना, यहाँ पे आसपास भी जा रहा है तो हम लोग उसको करेक्शन में लेंगे। और हम लोग को 27.5 केवी से ज़्यादा नहीं रखना है। तो हम लोग क्या करते हैं, टीएसएस में जाके ट्रांसफार्मर का टैप को कुछ इस तरह से सेट करते हैं कि एकदम 27.5 केवी के आसपास जाए, लेकिन 27.5 केवी को टच नहीं करे, उसको क्रॉस नहीं कर पाए। तो उस तरह से हमको टैप को सेट करके रखना पड़ता है ताकि फारदेस्ट एंड पे भी आपको 19 केवी से ज़्यादा वोल्टेज मिलते रहे। Since any change in the interconnection of the grid system would have repercussion on the voltage of TSS, the SSC PSI should keep in touch with the supply authority in regard to system change so that he may arrange to take another set of 24-hour voltage reading if any change has taken place and to change the tap setting if required. और पहले ही हम लोगों ने बात किया कि ग्रिड के साथ हमेशा S S C P S I को कनेक्शन रखना है, बात करते रहना है कि भाई आप कुछ इस लाइन में करेक्शन तो नहीं कर रहे हो ना, कभी वोल्टेज को कम कर रहे हो क्या, तो हम अपना टैप भी उस अकॉर्डिंग एडजस्ट करेंगे, कभी पावर ऑफ करें तो हम दूसरे जगह से पावर लेंगे।
अब आपका टीएसएस का मेंटेनेंस के बारे में दिया हुआ है, तो इस चीज़ को हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे।